What is up public, welcome back to the Street Guy channel. आज के इस वीडियो में बहुत ही बढ़िया इन्फॉर्मेशन जो कि आपको मिलने वाली है। बहुत सारे लोगों को सवाल रहता है कि Hair fibre जो कि आप बालों में यूज़ करते हो वो हार्मफुल है या अच्छा है, वो किस चीज़ से बनाया जाता है, कैसे उसे यूज़ करना है, क्या इसके अच्छे फ़ायदे क्या है, बुरे फ़ायदे क्या है, या कब तक चल सकता है, उसकी कीमत क्या हो सकती है। देखिए, कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले जो कि हमें प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि मे बी प्रोडक्ट में कुछ ऐसे हार्मफुल केमिकल्स हो सकते हैं जिसके कारण आपकी स्कैल्प जो कि है ख़राब हो सकती है, कोई इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर आपका हेयर फॉल जो कि है दुगनी तिगनी तेज़ी से जो कि है बढ़ सकता है। इसलिए आज के वीडियो में जो कि दोस्तों मैं Hair fibre जो भी आप पाउडर बोलते हो जो बालों में डाला जाता है उसके ऊपर 101% जो कि जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, ताकि आप जब भी ये प्रोडक्ट यूज़ करो तो आपको कोई भी साइड इफेक्ट ना हो और सही डायरेक्शन में जो कि आप प्रोडक्ट यूज़ करें। फॉर योर इन्फॉर्मेशन मैं बता देना चाहता हूँ कि मैंने खुद के ऊपर यूज़ किया हुआ है कई सालों से, जो कि दो दो सालों से जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। कई शादी पार्टी में जाना रहता है तो तभी जो कि मैं यूज़ करता हूँ। और कब तक ये लॉन्ग लास्टिंग रहता है, कब तक जो कि टिका हुआ रहता है, कितने का आता है, ये सारी चीज़ जो कि मैं बताने वाला हूँ। और इस वीडियो में मैंने प्रैक्टिकली वो यूज़ करके भी बताया हुआ है। तो जो कि है साइड में जो कि आप देखते रहोगे या फिर ये स्क्रीन पे देखते रहोगे कि मैं किस प्रकार पहले दिखता हूँ और उसके बाद जो कि यूज़ करने के बाद आ, किस प्रकार का जो कि डिफरेंस आपको देखने मिलता है। तो वीडियो जो कि है अंत तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आजकल इंडिया में जो कि Hair fibre का बहुत ज़्यादा फैट बढ़ चुका है। कभी कभी हमें हेयर ट्रांसप्लांट के लिए आ, पैसे नहीं रहते या फिर हेयर पैच के लिए पैसे नहीं रहते, तो कुछ दिन पैसे का जुगाड़ होने तक जो कि हम ये जुगाड़ यूज़ करते हैं जिसे कहते हैं हम हेयर कॉन्सिलर, Hair fibre या फिर हेयर बिल्डिंग फाइबर। बहुत सारे नाम है इसके, इंडिया में हम इसे Hair powder बुलाते हैं। सो, देखते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स और इफ़ेक्ट्स क्या रहते हैं और किस चीज़ से बना हुआ रहता है। सबसे पहले मैं आप बता दूं कि ये बना किस चीज़ का रहता है। देखिए, ये एक प्रकार का प्रोटीन ही है, ठीक है, और ये प्लांट्स का एक्सट्रैक्ट, जैसे कुछ पौधों का एक्सट्रैक्ट से रहता है, कभी-कभी कुछ कपड़ों या फिर कॉटन कॉटन का एक्सट्रैक्ट रहता है, वुलन जो कि सब्सट्रैक्ट रहता है उसके जो कि ये जो कि है हल्का सा एक्सट्रैक्ट रहता है। कभी-कभी उस पर्टिकुलर चीज़ों को जो कि है जलाया जाता है और एकदम पतले पाउडर में जो कि है कन्वर्ट किया जाता है उन चीज़ों को, ताकि ये एग्जैक्ट आपके बालों के टेक्सचर के साथ मैच करे, एग्जैक्ट कलर मैच करे और सारी कुछ चीज़ें जो कि है डिट्टो आपके बालों की तरह ही हो। और बहुत ही नेचुरल जो कि दोस्तों ये दिखता है, बहुत ही नेचुरल, कोई जो कि है गेस भी नहीं कर पाता है। जिनको हेयर थिनिंग का इशू है, जिनका हल्का सा स्काल्प जो कि विजिबल रहता है क्राउन में या फिर आगे के पोर्शन में, उनके लिए मैं रिकमेंड करूँगा। और जिनका पूरा जो कि है चिकना हो गया है उनके लिए शायद ही ये दूसरों के लिए जो कि गेसेबल रहेगा, सामने वाला जो कि है गेस कर सकता है कि आपने जो कि है कुछ चीज़ जो कि है यूज़ की हुई है।
ठीक है। सो फिर दोस्तों हमें एक सवाल आता है कि क्या ये बालों की आ, आ, मतलब साइड इफ़ेक्ट्स क्या है Hair fibre के, ये बालों को जो कि बालों की झड़ने की जो गति है वो बढ़ा देता है, कम कर देता है, एग्जैक्टली क्या करता है? देखिए, आप रेगुलर यूज़र हो Hair fibre के तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, क्योंकि क्या रहता है कि आपके जो पोर्स है, जो स्किन में बारीक से गड्ढे उसे क्लॉग कर देता है, उसे बंद कर देता है। तो फिर आपका जो सन रेज है, नेचुरल ऑक्सीजन है, या फिर जो भी आपके बॉडी का जो ऑयल है, नेचुरल ऑयल, वो सब आना जाना, अंदर आना बाना, ये सब जो ट्रांजैक्शन रहता है, जो नेचुरल चीज़ों का ट्रांजैक्शन रहता है, वो ब्लॉक हो जाता है जब ये Hair fibre आपके गड्ढों में जाके फंस जाता है। तो जब भी आप शादी पार्टी से आओ तो I would recommend कि शैम्पू कर लो, अच्छे से धो लो और जैसे नेचुरल बाल है आप उसी के साथ जो कि है रात भर सो जाओ। और एक चीज़ मैं रिकमेंड करूँगा, जब आप जिम वगैरह जाते हो तो बहुत स्वेटिंग होता है, तो स्वेटिंग में आप इसे यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि स्वेटिंग होने के बाद वो पाउडर जो कि है और चिपचिपा हो जाएगा और maybe it will convert into the dandruff. So take care of it. तेल लगा के, पाउडर लगा के पसीने वाला सर हो रहा है, so I will not recommend it. थोड़ा सा उसको आपको ख्याल रखना होगा। कितने दिन तक ये चल सकता है आपको बता दूं कि ये uh, जैसे समझो अभी सुबह लगाया, जब तक आप नेक्स्ट शैम्पू नहीं करोगे तब तक ये चल सकता है। लगाने की विधि तो आपने देख ही ली, मैं जो कि अभी साइड में आपको बता ही रहा हूँ कि किस किस प्रकार जो कि इसका यूज़ करना है, ठीक है। ये जो कि है दो तीन फॉर्मेट में रहता है, एक स्प्रे वाला भी रहता है और नॉर्मल स्प्रिंकल कर सकते हो आप, जैसे मैंने किया हुआ है। और फिर दोस्तों ये अलग-अलग कलर्स में भी अवेलेबल रहता है, जैसे burgundy, dark, dark black, light black, जैसे आपको चाहिए। किसी किसी के ग्रे हेयर्स रहते हैं, बहुत सारी कलर स्कीम रहती है, एग्जैक्ट मैच करके जो कि आप उस पर्टिकुलर कंपनी को जो कि आपके बालों का सैंपल भेज के आपके जो भी बालों का टेक्सचर है और बालों का कलर है उस कलर के जो कि आप ऑर्डर करके मंगवा भी सकते हो। सो, वो अगेन थोड़ा सा एक्सपेंसिव प्लानिंग रहेगा अगर आप उस चीज़ के लिए जाते हो। और अगर आप नेचुरली जो dark brown color रहता है वो मोस्टली जो कि हर एक चीज़ में जो कि मैच हो जाता है। So I prefer dark brown या फिर ब्लैक कलर, वो जो कि सूट हो जाता है। रही बात फिर दोस्तों इसके कॉस्टिंग की, कॉस्टिंग जो कि है स्टार्ट होती है फोर हंड्रेड रुपीज़ से, जो कि है नॉर्मल इसके रिफिलिंग पैक्स जो आते हैं दोस्तों सिक्स हंड्रेड में भी जो कि है पच्चीस पच्चीस ग्राम के दो जो कि है पैकेट्स आ जाते हैं जो मैं ख़रीदता हूँ। And there are various brands, you know, competition हर जगह पे है, हर कोई जो कि अपनी लाल दिखाना चाहता है। तो दैट इज़ ऑन यू कि आप कौन सा ब्रांड परचेस कर सकते हो। और अगर रेगुलर यूज़र हो तो कभी कभी नॉर्मल भी चलाना पड़ता है, या फिर अगर हाई, देखिए दोनों के साइड इफ़ेक्ट्स तो सेम है, ठीक है, यू गॉट माई पॉइंट, दोनों के साइड इफ़ेक्ट्स सेम है, बट अगेन जो टेक्सचर रहता है वो कभी-कभी डिफरेंस दोनों में आ सकता है। कभी-कभी आप एक्सपेंसिव ख़रीद रहे हो तो उसमें जो कि है ज़्यादा नेचुरलिटी, ज़्यादा जो रहता है ना कि अनगेसेबल वाली चीज़ें जो कि ज़्यादा रह सकती है, और जो सस्ता वाला है उसमें पॉसिबली थोड़ा सा जो कि है सामने वाला पहचान सकता है, क्योंकि कलर वगैरह में डिफरेंस आ सकता है, टेक्सचर में डिफरेंस आ सकता है।
ऑलराइट गाइज, आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जेन्युइन साबित होगी, इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगी। तो अगर आप बाय करना चाहते हो तो आपके लिए मैं जो कि है डिस्क्रिप्शन में लिंक्स डाल दूंगा, एफिलिएट लिंक्स। आई होप कि आप वहां से जो कि है प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हो। एंड ऑल्सो अगर वीडियो पसंद आई हो, अपने चैनल पर नए हो तो please do subscribe to the channel. ये Hair fibre की कीमत से बहुत सस्ता है। इनफैक्ट सब्सक्राइब करना जो कि है बहुत ही मतलब टोटली फ्री है। So please subscribe my channel. ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो कि मैं आपके लिए लाते रहूँगा। Thank you so much for watching the Street Guys video. Tata.